Mumbai में आज तक का रिकॉर्ड्स को पीछे छोड़ते हुए कंटेनर से जेड एयर इसके पीछे हाथ डी कंपनी का दलाल नो हो सकता हेयर इसलिए डेरे हेयर टॉक्स पैसा अन्य शक की सुई में Mumbai बड़ा नेक्सस की सूचना जहां वारिस अली सैयद सीट्स 2014 का मामला अलिफ से था, हो सकते है किसी ऐसी गतिविधियों के लिए वह करना पड़ा हो जैसा पीला प्रेस को एक पीड़ित ने बताया था। पकड़े गए कंटेनर में मौजूद 22 टन हेरोइन की कीमत 1725 करोड़ रुपये बताई जा रही है। हेरोइन ड्रग्स 22 टन मूल्य 1725 करोड़ की जब्ती Delhi पुलिस ने नवी Mumbai के नाहवा शेवा पोर्ट से। Delhi पुलिस के स्पेशल सेल ने नवी Mumbai के नाहवा शेवा पोर्ट से 22 टन लाइसोरस डॉक्टर लिकोरिस को हेरोइन ड्रग्स के साथ लेपित किया गया कंटेनर पक्का है। इस तरह 2018 में फेनेडाइल नाम का ड्रग्स था। एसडी इंटरप्राइज जेम्स इम्पेक्स जैसी का नाम का लाइसेंस का प्रयोग कर गैर कानूनी गतिविधियां का जेपीयोग होता है, ऐसा सूत्र का मानना है।
Mumbai में एक बड़ा नेक्सस का खुलासा किया गया है द्वारा वारिस अली सैयद अलिफ एंटरप्राइज और जायदी शीर्षक द्वार कौन सा ऐसा व्यवसाय किया जाता है जिसमें आईसी धारकों को दिए जाते हैं चार से पाँच लाख प्रति वर्ष। क्या कारोबार करता है इतना कि जब दस्तावेज देने वाले कामते हैं तो ये किस कारोबार का हिस्सा है। एनआईए को करना चाहिए जांच। एक पता पे करीबन सौ से अधिक फर्म्स कंपनियों को बने वाले नटवरलाल जद और नदीम हीरा, सौरभ सईद, रियाज सईद के साथ साथ नईम खान, एमआर और एमएस आसिफ मेमन और उनगिनत कंपनी कहीं पे चालीस तो कहीं पे पचास सालों का स्थापना बताते हैं। ऐसे में निदेशक है हूँ। ये सब कुछ जांच एजेंसियों को मिले ही नदीम हीरा, आसिफ मेमन, छोटू और सहयोगी लोगों तक इतनी आसन से अच्छा पहुंचना बड़ा विभाग की मिली भगत और इस कारोबार से है किया जाता है। अलिफ नाम ही काफी है। कस्टम ऑफिसर्स की आंखें अब बंद हो जाती है। ये क्या सुरक्षा है हमारे राष्ट्र की जहां जवान बॉर्डर पे जमीन से देश से देश करता है और जया निर्यात एयरपोर्ट, हया निर्यात एयरपोर्ट, ये सबसे कितना सुरक्षित है इंडिया। जुलाई 2021 में आशी ट्रेडिंग कंपनी द्वारा खेप बुक की गई थी, मुद्रा बंदरगाह पर जब्ती की गई थी, जहां एक ही तरीके से दस्तावेजों का इस्तेमाल अज्ञात तरीके से किया गया था। हालांकि एनआईए का भंडाफोड़ किया गया था। कई कार्गो शिपमेंट के साथ पाकिस्तान के लिए अफगान की एक कड़ी किसके लिए थी अभी भी पुष्टि नहीं हुई है, क्योंकि ठाणे जैसी कंपनियों का भी आशी ट्रेडिंग कंपनी के साथ एक ही टाइटल फर्म है। उदाहरण के लिए दक्षिण Mumbai का शान मसाला एक सौ चार घोघड़ी मोहल्ला चार लाख तीन अटसूजल वही विवरण, लेकिन स्टेट चेंज सिटी ने फर्म ब्रोशर को अलीफ एसोसिएट के साथ बदल दिया। भारतीय सरकारी एजेंसियों को एक जांच करनी चाहिए जिसमें येलो प्रेस खुश होगी अगर सरकार सरकार या सरकार को सरकार की ओर से मदद करती है। कई डी कंपनी ऐसे लोगों को संबद्ध करती है जो समाज में व्हाइट कॉलर मोड के साथ है, जो सभी राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में काम कर रहे हैं।
इस मामले में कुछ और लोगों का नाम आ गए सामने। कागजी एक्सपोर्ट जिसका रजिस्ट्रेशन अमीर परवेज शेख का डॉक्यूमेंट्स पर किया गया था और सभी ने अपना किरदार खूब निभाया था, लेकिन जर्नलिस्ट को ऐसे ही नहीं इंडिया का चौथा पिलर माना जाता है। वैसे तो बाहर ना आए इनके काले करतूत तो हर तरीके का नुस्खा अपनाया गया, लेकिन एक होता है अपने देश का नमक खाने वाला वफादार जिसको रोकने में हुए नाकाम। एक फाइल हाथ लगी जिसमें सामने आए कुछ और नाम जो सौरभ रुस्तम सैयद का भाई लोगों का है और अपने वाइफ तक के नाम से लिखने बनाने वाले ये।
यह चाल सोबराज की भी चालाकी भी पानी कम है, इनके सामने इतने बड़े ठग और fraud लोग हैं नाम की सूचना पाई गई है, जो कि जल्द इनकम टैक्स विभाग और अन्य एजेंसीज के साथ इंटरपोल की भी रेड काना नोटिस की अंडरग्राउंड फाइल आई है। हाथ हातिम सैद और फातिमा हातिम सैद कागजी एक्सपोर्ट्स को ऑपरेट कर रहे हैं या वे अब वो तो जांच होने पर पता चलेगा। एक कंपनी के अनगिनत डायरेक्टर कपड़ों की तरह बदल करते हैं। ये सब में बड़ा हिस्सा देशद्रोही लोग जो अपना देश में ऐसी गतिविधियों को करना दे रहे हैं और अपने देश की अर्थव्यवस्था को इतना अच्छा लगाए हैं। अब तो ऐसा लगता है कि चीन और श्रीलंका जैसे हमारे देश की हालत ना हो, इसलिए ये लोग जिन्होंने देश को इतना नुकसान दिया है, इनकी और इनके परिवार और रिश्तेदारों की सभी संपत्ति आकार कीजिए, जिसके लिए याचिका फाइल कर दी गई है। 1976 से बताई गई फर्म अलवा से Impex private limited Imran Haji Said Saud Haji और फातिमा हातिम सैद और हाथिम के नाम की फर्म है और कागजी इसकी ही फर्म है। ये सूचना सबूत आ गया है। देना वाले ने इनकी हकीकत का ये भी खुलासा किया कि कैसे फल के नाम पर तंबूस के धागे से फट कट के उसमें प्रतिबंधित ड्रग्स की तस्करी करना के मामले में दावा किया। ये वजह से अब्दुल रहमान स्ट्रीट सूत्रों का दावा है कि जद उर्फ दाऊद शीर्ष पर था और उसके किसी के साथ घनिष्ठ संबंध थे और उसे ड्रग्स इंटरनेशनल रैकेट ऑपरेट करने के मामले में गिरफ्तार किया गया और कंपनी का सर पे हाथ होने की वजह से ये जैसे तैसे जमानत होगी और अब ऐश मौज दुबई में करता है। कब करेंगे सरकार कार्रवाई? यहाँ काला धन की खादन है और 2018 में शुद्ध देश को लाइन लगाने को मजबूर कर दिया काला धन को बाहर लाने के लिए, जिस वजह से कईयों की जान भी गई और काफ़ी लोगों ने आत्महत्या तक कली थी। लेकिन अब ये पूरी हकीकत और रैकेट को बेनक करने के बाद हमारे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे और देवेंद्र फडणवीस और मोदी सरकार का क्या एक्शन होगा ये अब तक बाकी है। क्या होगा, दाऊद को लाया गया या नहीं वो अलग बात है, लेकिन क्या उसकी पूरी फाइनेंस को ब्लैक वाइट या काला और सफ़ेद से लेकर हवाला तक के कारोबार को ऑपरेट इंडिया लेन में होगी कामयाब मोदी सरकार।